आप लोगोंने कई तरह की गाडिया देखी हूंगी जिसमें कोई छोटी होती है तो कोई बड़ी वहीं कोई कोई लगजरी होती है लेकिन आज हम बात करेंगे दुनिया की कुछ अजीब और गरीब गाडियों के बारे में इससे पहले कि आप वीडियो में खो जाएं सब्सक्राइब वाला बटन जरूर दबा लें ताकि हमारी आने वाली वीडियो का भी नोटिफिकेशन टाइम से पास तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के लिमोसियन इस गाड़ी को दुनिया की सबसे लंबी गाड़ी होने का खिताब ब्राप्त है जिसमें इसकी लंबाई 100 फिट से कहीं जादा है यदि हम इसका कंपेरिजन किसी एरो प्लेन से करें तो यह उससे कहीं जादा लंबी है जादा लंबी होने के कारण इसमें कई तरह की चीजें मोजूद हैं जैसे की बार बैडरूम और भी काफी सारी चीजें जिसके पीछे एक हैलिकॉप्टर भी आराम से उतारा जा सकता है यह गाड़ी होलिवूड स्टार को बहुत जादा पसंद आती है जिसमें इस गाड़ी का प्रियोग होलिवूड मूवीज में काफी जगें देखा जा सकता है इसको यदि आप पहली नजर में देखेंगे तो आपको इस बात का अंदाजा हो जाएगा कि इसे बिग फूट कार इसके इतने बड़े टायरों के चलते ही कहा जाता है जो देखने में अन्यकारों के मुकाबले कुछ जादा ही उचे हैं सबसे पहले इस गाड़ी को वेब जर्नल नामक आदमी ने 1986 में बनाया था जो कंस्ट्रक्शन का काम करता था आज की समय में जो गाड़ी हम प्रियोग में ले रहे हैं इसे बिग फूट 5 कहा जाता है क्योंकि यह इस गाड़ी का पांचवा वर्जन है और जब जब इस गाड़ी के नए वर्जन आए इसमें कुछ ना कुछ सुधार होता गया आज की समय में प्रियोग की जाने वाली बिग फूट गाड़ी कुछ इस परकार की दिखती है यह कार दुनिया की सबसे नीची फ्लैट कार है इस गाड़ी की उचाई धर्ती से सिर्फ दो फीट उची है जिसमें काफी छोटे छोटे पहियों का प्रियोग किया गया है ऐसा हम केवल रेसिंग कार में ही देख पाते थे लेकिन यह एक सामान्य कार है जिसकी उचाई कुछ ज़्यादा ही कम है इसको खास बनाता है इसमें मोजूद जेट इस गाड़ी की स्पीड लगवग सतर मील परती घंटे की है जहां इसे हम केवल यूके में ही देख सकते हैं वाटर कार पाइथन इस गाड़ी को स्पेसल तकनिक से बनाया गया है जिसमें यह सामाने कारों के मुकाबले सडक के अलावा समंदर में भी चलने में सक्षम है जहां हम इसे पानी में कुछ इस परकार से तैरते हुए देख सकते हैं इसकी स्पीड जमीन पर सतर किलो मीटर परती घंटे की रहती है वही समंदर में 45 किलो मीटर परती घंटे से चलती है इस गाड़ी को देखने से कोई इस बात का अंदाजा नहीं लगा सकता कि यह गाड़ी इतनी खास है क्योंकि यह दिखने में काफी ज़्यादा नूर्मल परतीत होती है जो देखने में काफी ज़्यादा सुन्दर है इस गाड़ी को सिप बनाने वाली कमपनी ने डिजाइन किया है इस गाड़ी की कीमत लगबग 2 लाक अमेरिकी डोलर है फिल 50 यह गाड़ी देखने में काफी ज़्यादा आजीव है तथा इसका आकार भी काफी ज़्यादा छोटा है जो इसे अन्नय गाड़िों से अनुखा बनाता है क्योंकि इसे पहली नजर में देखने पर ऐसा लगता है जैसे की इसके पीछे का हिस्सा किसी ने काट दिया हो कमेंट बोक्स में जरूर बताईएगा और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए ओफबिट को सब्सक्राइब जरूर कर लें तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में